जय हिंद साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने ही चैनल NIOS online hub में। सबसे पहले सभी साथियों को सुप्रभात, गुड मॉर्निंग। और यहाँ पर दोस्तों BPSC शिक्षक भर्ती को लेकर एक बहुत बड़ी अपडेट जो है निकल के आ रही है। और साथ में दोस्तों बीपीएससी की तरफ से ऑफिशियली एक नोट न्यू जो है नोटिस जो है जारी किया गया है। जैसा कि आपके स्क्रीन पर आप देख पा रहे होंगे पाँच नौ दो हज़ार तेईस यानी कल जो है इसे रात में अपडेट किया गया है। नोटिस क्या है तो यहाँ पर आप देखेंगे important notice school teacher competitive examination class एक से पाँच, candidate can upload DElEd and other certificate from nine nine, मतलब नौ तारीख से लेकर ग्यारह तारीख के बीच जो है डीएलएड सर्टिफिकेट अपलोड कर सकते हैं, और वो जो है लॉगिन करके, ठीक है, डैशबोर्ड पर लॉगिन करके। तो ये नोटिस क्या है तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं बीपीएससी की तरफ से नोटिस जो है जारी किया गया है बिहार लोक सेवा आयोग के द्वारा, यानी जो कैंडिडेट बीएड धारक हैं, जैसा कि दोस्तों आप लोग को पता है सुप्रीम कोर्ट का आदेश आया है कि वन टू फाइव में जो है बीएड अभ्यर्थियों को जो है वन टू फाइव में नहीं लिया जाएगा। जैसा कि बीपीएससी के चेयरमैन का भी कहना है कि सुप्रीम कोर्ट का हम जो है सम्मान करेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों साफ तौर पर यहाँ पर आप देख सकते हैं बीपीएससी की तरफ से जो है जारी कर दिया गया है नोटिस। यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर विज्ञापन संख्या इतना, अध्यापक नियुक्ति प्रतियोगिता परीक्षा के संदर्भ में एक से पाँच के अभ्यर्थी दिनांक नौ नौ दो हज़ार तेईस से ग्यारह नौ दो हज़ार तेईस तक आयोग के वेबसाइट, जो आयोग का वेबसाइट है BPSC online BPSC dot Bihar dot gov in पर अपने डेस्क बोर्ड में लॉगिन करने के उपरांत डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन यानी डीएलएड पर संबंधित प्रमाण पत्र या अन्य को अपलोड कर सकते हैं। यदि किसी अभ्यर्थी द्वारा बीएड के प्रमाण पत्र को अपलोड किया गया है एवं डीएलएड का प्रमाण पत्र भी धारण करते हैं तो वे डीएलएड का प्रमाण पत्र अपलोड कर सकते हैं। तो इस इस लेटर से दोस्तों साफ क्लियर हो जाता है कि बीएड को जो है वन टू फाइव में शामिल नहीं किया जाएगा। साथ में दोस्तों आज के अखबार में भी ये चीज़ जो है यहाँ पर दिया गया है, जैसा कि आपके स्क्रीन पर आप देख पा रहे होंगे। परेशानी, सुप्रीम कोर्ट ने फिर कहा प्राथमिक शिक्षकों की नियुक्ति में बीएड वालों की जरूरत नहीं, शिक्षा विभाग से मार्गदर्शन लेगा बीपीएससी। यहाँ पर देख सकते हैं शिक्षक भर्ती में बीएड डिग्री धारकों को लगा लग सकता है झटका, ठीक है, लग नहीं सकता है दोस्तों। इस लेटर से जो है पूरा क्लियर हो गया है कि बीएड अभ्यर्थी को जो है वन टू फाइव में नहीं लिया जाएगा। अगर ऐसा नहीं होता तो जो बीएड अभ्यर्थी का है उसको जो है डीएलएड में स्विच करने को लेकर जो है ये बातें नोटिस में नहीं लिखती। तो इससे जो है साफ क्लियर हो गया है कि वन टू फाइव में सिर्फ और सिर्फ जो है डीएलएड कैंडिडेट का ही जो है रिजल्ट जो है जारी करेगा यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो इस अपडेट को देखते हैं क्या कुछ अपडेट निकल के आ रही है। तो यहाँ पर दोस्तों देख लीजिए, बीपीएससी में चल रही शिक्षक नियुक्ति प्रक्रिया में बीएड डिग्री धारकों को झटका लग सकता है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि प्राथमिक विद्यालय के लिए शिक्षक नियुक्ति में बीएड डिग्री वालों की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ़ डीएलएड डिग्री धारक ही प्राथमिक के लिए योग्य हैं। आगे लिखा है, सुप्रीम कोर्ट ने 11 अगस्त 2023 को दिए गए फैसले के आलोक में बिहार सरकार को प्राथमिक विद्यालय में शिक्षक नियुक्ति के बारे में निर्णय लेने को कहा। हालाँकि सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा है कि बिहार सरकार सुप्रीम कोर्ट में पार्टी नहीं है, इस वजह से कोई आदेश नहीं दे रही है। सर्वोच्च अदालत ने कहा है कि राज्य सरकार सुप्रीम कोर्ट के फैसले के आलोक में अपनी कार्रवाई करे। सुप्रीम कोर्ट ने, सुप्रीम कोर्ट के आदेश से बिहार के लगभग तीन लाख नब्बे हज़ार बीएड डिग्री धारक को जो है बड़ी निराशा हाथ लगी लगी है। बीपीएससी की शिक्षक नियुक्ति प्रक्रिया में प्राथमिक विद्यालय के लिए तीन लाख नब्बे हज़ार अभ्यर्थी ने परीक्षा दी। ठीक है, इधर बीपीएससी के सचिव रवि भूषण ने बताया कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले के आलोक में शिक्षा विभाग से मार्गदर्शन लिया जाएगा। आगे लिखा है, इसके बाद ही आगे कोई निर्णय होगा। बता दें कि आयोग के अध्यक्ष अतुल प्रसाद ने पिछले दिनों संवाददाता सम्मेलन में स्पष्ट दिया था कि सुप्रीम कोर्ट के निर्णय के अनुसार बीएड डिग्री वालों का रिज़ल्ट अंत में दिया जाएगा, पर सुप्रीम कोर्ट ने जिस तरह का आदेश दिया है उस हिसाब से सिर्फ़ डीएलएड वाले अभ्यर्थी का ही रिज़ल्ट जारी किया जाएगा। डीएलएड वाले अभ्यर्थियों की संख्या जो है लगभग तीन लाख अस्सी हज़ार है। इसमें बिहार से ज़्यादा दूसरे राज्य के अभ्यर्थी शामिल है, यानी बिहार से ज़्यादा जो है दूसरे राज्य के अभ्यर्थी भी जो है शामिल है। और यहाँ पर जो बीएड के अभ्यर्थी थे तीन लाख के आसपास में, वो जो है अब इस निर्णय से जो है बाहर हो जाएँगे। तो यहाँ पर दोस्तों देख लीजिए तीन लाख नब्बे हज़ार जो बीएड किए हैं वो अभ्यर्थी का मामला जो है फंस गया है। यहाँ पर देख लीजिए वन पॉइंट सेवन यानी सेवेंटी इतना जो है लाख बहाली होने वाली। बिहार में एक लाख सत्तर हज़ार चार सौ इकसठ पदों पर शिक्षकों की भर्ती होनी है, जिसमें तीन लाख नब्बे हज़ार अभ्यर्थी ऐसे हैं जो बीएड डिग्रीधारी हैं और परीक्षा दी है। बीपीएससी से प्राथमिक के शिक्षकों के अस्सी हज़ार के आसपास में जो है पदे पदे हैं, ठीक है। लिखित परीक्षा के बाद फ़िलहाल बीपीएससी के आदेश पर शिक्षक नियुक्ति के प्रमाण पत्र का सत्यापन चार सितंबर से जो है शुरू हो गया है। प्राथमिक और उच्च माध्यमिक का अब वन टू फाइव का होना है। यहाँ पर दोस्तों देख लीजिए, सचिव का क्या कहना है रवि भूषण का कि कोर्ट कोर्ट के फैसले के सॉरी, सुप्रीम कोर्ट के फैसले के आलोक में शिक्षा विभाग से मार्गदर्शन लिया जाएगा, उसके बाद आगे कोई निर्णय लिया जाएगा। इस लेटर से दोस्तों आपको साफ जो है अब जो है क्लियर हो गया है कि वन टू फाइव में सिर्फ और सिर्फ जो है अब जो है डीएलएड धारकों को ही लिया जाएगा। अगर ऐसा नहीं होता तो यहाँ पर ऐसा लाइन नहीं लिखता कि जो बीएड के प्रमाण पत्र को अपलोड किए हैं, ठीक है, वो डीएलएड को प्रमाण पत्र है तो वो जो है अब अपलोड कर सकते हैं, यानी स्विच कर सकते हैं। तो ये जो है लिंक जो है दोस्तों नौ तारीख से लेकर ग्यारह तारीख के बीच जो, जो रहेगा, यानी वन टू फाइव का भी जो है Documents Verification का शेड्यूल जो है आपको बहुत जल्द जो है यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, यानी पंद्रह तक जो है आपका क्लियर हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि ग्यारह तारीख तक जो है अपलोड करने को लिए दिया है। इस अपडेट में दोस्तों फिलहाल इतना है, आगे की जो भी अपडेट आएगी आप लोग को दिया जाएगा। इस अपडेट में इतना ही।